प्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब किजिए और ये घंटी का बटन दबाए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको जल्दी से जल्दी दोस्तों आपका बहुत स्वागत है ग्रेंस्पन गार्डन में। अपरदी सब्सक्राइब के लिए हमारे तुल्सी के प्लांट पर शिकायत शुरू है और या हमाया तुल्सी के प्लांट सूख रहा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने तुलसी के प्लांट को सरद्यों में सूखने से बचा सकते हैं दोस्तो आपके सामने ये एक प्लांट है, तुलसी का, ये मैंने सीट से ग्रो किया था, अगर आप जानना चाहते हैं कि तुलसी को सीट से किस तरह से ग्रो किया जाता है, तो उपर आई बड़न पर ये एक लिंक आ रहा है और डिस्क्रिप्शन के अंदर भी है, आप वहाँ जाकर वो वीडियो देख सकते हैं दोस्तों तुलसी को सूखने से सरदियों में कैसे बचाएं उससे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि सरदियों में तुलसी सूखती क्यूं है इसका सबसे बड़ा रेजन होता है धूंद पढ़ना और टेंपरेचर का नीचे जाना त तो इसको हमें भरपूर धूब देनी होगी और इसको हमें ठंड से भी बचाना होगा पाले से बचाना होगा तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा जितने भी हमारे तुलसी के प्लांट पर यह फूल आएवे हैं यह सीट्स आएवे हैं इनको हमें सबक पावर सीट में निकाल देता है और उस पावर को हमें बचा कर रखना सर्दियों के लिए ताकि प्लांट अपने पूरे भरपूर लिफ्स बना पाएं देखिए इस तरह के यह सीट सेंस के सीट पॉर्ड आप बोल सकते हैं यह हमें तोड़ देनी है इसको तोड़ने का सिर्फ यही रिजन है जो मैंने पहले बताया कि प्लांट की जो पावर है वो अपने सीट में नहीं जानी चाहिए बलकि खुद को ग्रो करने में होनी चाहिए तो देखिए इसको हम इस तरह से तोड़ देंगे आप चाहे तो किसी सिजर का यूज़ कर सकते हैं किसी कैची का यूज़ कर सकते हैं लेकिन यह जो फ्लावर है इसको मैं भी हाथ से तोड़ू है क्योंकि कुछ लोग इस बात पर अब्जेक्शन करते हैं कि तुलसी को हमें क्यांची से नहीं काटना चाज़िए इसलिए मैं इसको हाथ से तोड़ रहा हूं अब दोस्तों हमारा अगला स्टेप है अपने प्लांट को कीडों से बचाना सर्दियों में काफी सारे कीडे हमारे प्लांट में लग जाते हैं जैसे की एफिट्स हुए तो उसके लिए हमें यह एक फंगिसाइड का पानी है इसका हमें स्प्रे करना होगा अभी फिलाल मेरे स्प्रे बोटल एविलेबल नहीं है वो खराब हो गई है तो इसलिए मैं फंगिसाइड पानी का जो छिड़का मैं इसके उपर करूंगा आप एक लिटर पानी के अंदर एक चमबच फंगिसाइड पाउडर मिलाकर डाल सकते हैं और थोड़ा साब स्वाइल में डालिए क्य जरूर डालेंगे और दोस्तों इसके बाद जो हमारा अगला स्टैप होगा वो होगा तुलसी को धुन से और कोहरे से बचाना तो उसके लिए हम यूजज करेंगे ये एक ग्रीन नेट जी हाँ ग्रीन नेट को आप चाहे तो तुलसी के ओपर इस तरह से डाल सकते हैं और त कपड़ा क्या करेगा यह आपकी तुलसी को बिल्कुल कोरे से बचाएगा आप इस तरह से not सकते हैं इससे आपकी मिट्टी के अंदर करने जाएगा अच्छली दोस्तों क्या होता है कि जब this plant के अपर कोहरा पढ़ता है या पाला पढ़ता है तो उससे plant सुखने लगता है when plant अपनी एनर्जी खुराब करने लगता तो यह जो कपड़ा है हम इसका ऊफ्य करेंगे आप चाहे तो ना कोई भी कॉटन का और बाकी जगह भी शुरू हो चुकी हैं दोस्तों यह तरीका मैं अपने प्लांट पर काफी टाइम से यूज़ कर रहा हूं सरदियों में मैंने लास्ट टाइम भी यूज़ किया था और आप देख रहे हैं कितना अच्छा इसका रिजल्ट मुझे मिला है तो आप इसको यू अच्छा रहे हैं थैंक यू सो मच